गायत्री माता की जय। कोई है जो मदद कर रहा है, जानिए ग्यारह संकेत से कि कोई दैवी शक्ति आपके साथ है। पहला, अच्छा चरित्र। शास्त्र कहते हैं कि दैवी शक्तियाँ सिर्फ उनकी ही मदद करती हैं जो दूसरों के दुख को समझता है, जो बुराइयों से दूर रहता है, जो नकारात्मक विचारों से दूर रहता है, जो नियमित अपने इष्ट की आराधना करता है या जो पुण्य के काम में लगा हुआ है। यदि आप समझते हैं कि मैं ऐसा ही हूँ तो निश्चित ही दैवी शक्ति आपकी मदद कर रही है। बस आपको थोड़ा सा इस बात का ध्यान देने की ज़रूरत है कि आप अच्छे मार्ग पर हैं और आपके ऊपर शक्तियाँ दिख रही हैं। दूसरा, ब्रह्म मुहूर्त। यह अमृत बेला होती है। कहते हैं कि इस काल में दुनिया के मात्र तेरह प्रतिशत लोगों की ही नींद खुलती है। यदि आपको बारंबार मंदिर या देव स्थान के भी सपने आते रहते हैं, सपने में आप आसमान में उड़ते रहते हैं या सपने में आप देवी देवताओं से वार्तालाप करते हैं, तो आप समझ जाइए कि दैवी शक्तियाँ आप पर मेहरबान हैं। चौथा, पूर्वाभास। यदि आपको आने वाली घटनाओं का पहले से ही ज्ञान हो जाता है तो आपको पूर्वाभास हो जाता है, तो आप समझ जाइए कि दैवी शक्तियाँ आपकी आप पर कृपा है। पांचवा, पारिवारिक प्रेम। आपकी पत्नी, बेटा, बेटी और आपके सभी परिजन आपकी आज्ञा का पालन कर रहे हैं तो वे सभी आपसे प्यार करते हैं एवं आप भी उनसे प्यार करते हैं, तो समझ जाइए कि दैवी शक्तियाँ आपसे प्रसन्न हैं। छठवां, भाग्य से भी तेज। जीवन में आपको अचानक से धन लाभ होता है। आपके किसी भी कार्य में किसी भी प्रकार की आपको बाधा उत्पन्न नहीं होती, सभी कुछ आपको बहुत आसानी से मिल जाता है, तो आप समझ जाइए कि दैवी शक्तियाँ आपकी मदद कर रही हैं। सातवां, सुगंधित वातावरण का एहसास। यदि कभी-कभी आपको महसूस होता है कि मेरे आसपास कोई है, कोई बिना किसी कारण के ही अपने आसपास सुगंध का एहसास हो, तो समझ जाइए कि अलौकिक शक्तियाँ आपके आसपास आपकी मदद के लिए हैं। आठवां, सुहानी हवा। आप पूजा कर रहे हैं और यदि आपको लगे कि अचानक सुहानी हवा का झोंका या प्रकाश पुंज आ गया और शरीर में सिहरन दौड़ने लगे, ऐसा तो पहले कभी नहीं हुआ, तो समझिए कि देवी देवता आप पर प्रसन्न है। नौवां, ठंडी हवा का घेरा। भूमि पर रहते हुए भी कभी-कभी आपको यह एहसास है हो कि मेरे आसपास बादल या ठंडी हवा का एक पुंज है जिनसे जिन्होंने मुझे घेरा हुआ है, तो आप समझ जाएं कि अलौकिक या देवी शक्तियाँ ने आपको घेर रखा है। ऐसा अक्सर बहुत ज़्यादा पूजा पाठ करने वाले व्यक्तियों के साथ होता है। दसवां, रोशनी का पुंज। अचानक ही आपको तेज रोशनी का पुंज दिखाई दे जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते, या आपको अचानक ही कानों में मधुर संगीत सुनाई दे। आप आश्चर्य करें कि यहाँ तो आसपास कोई संगीत नहीं बज रहा है, फिर भी कानों में सीटी बजने की तरह सुनाई दे, तो आपको समझ जाना चाहिए आप देवी शक्ति के सानिध्य में हैं। ऐसा अक्सर उन लोगों के साथ होता है जो निरंतर ही अपने इष्ट देव का मंत्र जाप कर रहे होते हैं। ग्यारह, किसी भी आवाज़ सुनाई देना। यदि आप रात्रि में गहरी नींद में सो रहे हैं, आपको लगता है कि किसी ने मुझे आवाज़ दी और आप अचानक ही उठ जाते हैं, लेकिन फिर आपको आभास होता है कि यहाँ तो कोई नहीं है, लेकिन आवाज़ स्पष्ट थी। ऐसा आपके साथ बार बार हो जाता है तो आप समझ जाइए कि आप पर किसी अलौकिक शक्ति की मेहरबानी है। ऐसे में आप हनुमान जी का ध्यान करें, धन्यवाद दें, गायत्री माता का ध्यान करें, उन्हें धन्यवाद दें। ऐसे ही अच्छी अच्छी जानकारी के लिए मेरे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब करें।